हेलो दोस्तों, ABC coaching यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आशा है कि आप अपने बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर रहे होंगे। आज की इस वीडियो में कक्षा नौवीं के साइंस अर्थात विज्ञान के महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताने वाला हूं, जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए दोस्तों क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए सबसे पहला सवाल आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखा है कि त्वरण का एसआई मात्रक है। तो दोस्तों आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था कि त्वरण का एसआई मात्रक होता है मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि वेग में परिवर्तन की दर है। तो दोस्तों आप लोगों को पता है कि वेग में परिवर्तन की दर को हम लोग त्वरण कहते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि एक कार दो आवर से दो आवर में जो है 100 सेंटीमीटर की दूरी तय करती है। यानी दोस्तों यहाँ पे ये कह रहा है कि एक कार है, ठीक है, एक कार है जो कि दो घंटे में 100 सेंटीमीटर की दूरी वो तय करती है, तो इसकी औसत चाल क्या होगी। तो दोस्तों आप लोगों को मैंने फॉर्मूले के अनुसार बताया था, औसत चाल निकालेंगे, इसको हम गुना कर देंगे तो कितना हो जाएगा, दो गुना एक सौ, तो दो सौ किलोमीटर प्रति आवर, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी में दिया हुआ है। इसको अच्छे से आप लोग जो है कॉपी में नोट करते जाइए। अगला सवाल देखें, यहाँ पे लिखा है कि दो केजी द्रव्यमान वाली वस्तु को पाँच मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर की दर से जो है त्वरित करने में कितना बल की आवश्यकता होगी। इसमें जो है बल की आवश्यकता यहाँ पे कह रहा है। तो दोस्तों आपको पता होगा कि बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, जिसको हम एन से सूचित करते हैं। और यहाँ पे न्यूटन में जो है यहाँ पे आंसर आपको बताने हैं। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए जो भी न्यूटन में है। तो इसको अगर हम सॉल्व करें तो इसका आंसर ध्यान दीजिएगा कि यहाँ हो जाएगा, इसको और इसको हम मल्टीप्लाइकेशन करते हैं तो दस हो जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दस न्यूटन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी इसका जो है सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि चंद्रमा की सतह पर किसी वस्तु का भार पृथ्वी की सतह पर उसके भार का कितना गुना होता है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा एक बटा छः गुना होता है। ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लीजिएगा, क्योंकि ये एग्जाम में जो है बार बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चलिए अगला सवाल है कि धनुष की तानित डोरी में कौन सी ऊर्जा जो है संचित होती है। तो इसको अच्छे से आप लोग जो है याद रखेंगे, क्योंकि यह जो है काफ़ी बीबीआई है, इसको अच्छे से आप लोग जो को तैयार कर लेनी है। तो देखिए इसमें जो है इसका आंसर ध्यान दीजिएगा कि धनुष की जो तानित डोरी है ना वो स्थिर है, तो इसलिए दोस्तों इसका जो आंसर क्या हो जाएगा, यह जो है स्थितिज ऊर्जा हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल की ओर चले तो यहाँ पे देखिए ध्यान दीजिएगा दोस्तों, यहाँ पे दिया हुआ है कि किसी वस्तु का वेग जो है दुगना कर दिया जाए तो इसकी गतिज कितनी हो जाएगी। तो दोस्तों आपको पता हैगा कि यहाँ पे वेग जो है दुगनी कर दिया गया है, तो इसका जो आंसर क्या हो जाएगी, इसकी गति जो हो जाएगा वो चौगुनी हो जाएगी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है इनमें से तरंग वेग भी और तरंग दैर्ध्य लैम्डा तथा आवृत्ति एन के बीच सही संबंध कौन है। तो दोस्तों इसका फॉर्मूला तो आप लोगों को पता ही होगा, इसका फॉर्मूला होता है v बराबर एन लैम्डा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका जो है ए में दिया हुआ है, ठीक है। अगला सवाल है कि ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक है, तो ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक क्या होता है? वाट होता है। तो ऑप्शन नंबर आपका जो है डी हो जाएगा सही आंसर, वाट, ठीक है। इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लेंगे। अगला सवाल है सार्वत्रिक गुरुत्वीय स्थिरांक जी का एसआई मात्रक है, तो इसका एसआई मात्रक क्या होता है? एन एम स्क्वायर पर, पर जो है यानी कि केजी स्क्वायर, यानी कि न्यूटन मीटर, ठीक है, याद रखेंगे न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति केजी स्क्वायर। इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लीजिएगा। अगला सवाल की जो ओर चलें तो यहाँ पे लिखा है कि यदि किसी पिंड का विस्थापन शून्य है तो बल द्वारा उस पिंड पर किया गया कार्य होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो जूल जो है कार्य होगा। ऑप्शन नंबर इसका जो है ए सही आंसर होगा। अगला सवाल है निम्न में से किसका जड़त्व अधिक है? तो दोस्तों रेलगाड़ी का जड़त्व जो है सबसे अधिक होगा, क्योंकि साइकिल, कार और बस रेलगाड़ी की अपेक्षा जो है कम भार वाला है और कम लंबाई वाला है। तो दोस्तों इसका जो जड़त्व होगा ना, तो ये रेलगाड़ी का सबसे अधिक जड़त्व यहाँ पे होगा। अगला सवाल यहाँ पे दिया हुआ है कि द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को कहते हैं, तो द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को हम लोग क्या कहते हैं? संवेग कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया है कि ध्वनि तरंगे होती है, तो दोस्तों मैंने आपको पहले भी बताया था कि ध्वनि तरंगे क्या होती है, अनुप्रस्थ तरंग होती है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सामान्य मनुष्य के कानों के लिए सर्वथा प्रास हो क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है स्टील का जहाज पानी पर नहीं डूबता है, लेकिन स्टील की कील कांटी जो है यानी स्टील की कील अर्थात कांटी पानी में डूब जाता है, इसका कारण है। तो दोस्तों मैंने इसके बारे में पहले भी आप लोगों को डिस्कस करके बताया हुआ था सब्जेक्टिव में, और मैंने इसको अच्छे से समझाया था कि क्यों नहीं डूबता है और क्यों छोटी से छोटी वस्तु जो है डूब जाती है, जैसे कि कील हो गया तो ब्लेड हो गया, ये सब कैसे डूब जाता है। तो इसके बारे में मैंने आपको पहले बताया था, क्योंकि यह जो है, यह जो प्रक्रिया होती है वो उत्प्लावन बल के कारण होती है। तो ऑप्शन नंबर आपका बी जो है सही आंसर होगा, उत्प्लावन। अगला क्वेश्चन देखें, लिखा है कि संवेग परिवर्तन की दर समानुपाती होती है, इसका आंसर जाएगा आरोपित बल के समानुपाती होता है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया है कि जड़त्व का एक उदाहरण है, सॉरी जड़त्व नहीं है, तत्व का एक उदाहरण है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन जो है काफी इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से याद रखेंगे। तत्व का एक उदाहरण होता है, तत्व का उदाहरण होता है ऑक्सीजन। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि एक मोल बराबर होता है, तो एक मोल बराबर होता है छः दशमलव जीरो दो दो गुना दस पर पावर तेईस कण। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल की ओर चले तो यहाँ पे देखिए बीसवां नंबर क्वेश्चन ये ऐसा पूछा गया है, ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको अच्छे से आप लोग रट लीजिएगा। यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि ऑक्सीजन का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में से कौन है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा दो आठ छः, ठीक है, ये हो जाएगा ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इसको अच्छे से रख लीजिएगा। अगला सवाल है कि प्रतीक सी बारह और छः से कार्बन का द्रव्यमान संख्या है। तो दोस्तों इसकी द्रव्यमान संख्या अगर निकालें तो दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा, इसमें हम क्या करेंगे, कार ऊपर वाला जो है क्या है ये द्रव्यमान है, नीचे क्या है आपको मैंने पहले बताया था ऊपर और नीचे के प्रतीक को, ठीक है। तो यहाँ पे द्रव्यमान की संख्या पूछी जा रही है, द्रव्यमान संख्या क्या हो जाएगी, बारह हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर आपका जो है बीस का सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि यदि किसी तत्व का परमाणु क्रमांक ए तथा परमाणु द्रव्यमान Z है तो उसके परमाणु में उपस्थित न्यूट्रॉनों की संख्या होती है। तो दोस्तों जब न्यूट्रॉन ज्ञात किया जाता है तो क्या होता है, वो माइनस में होता है, तो यानी कि ए माइनस जेड हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर आपका सी में दिया हुआ है, दिया हुआ है। इसको अच्छे से लिख लीजिए, कॉपी में नोट कर लीजिए। अगला सवाल है किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होती है। तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा गैस अवस्था में, ऑप्शन नंबर इसका सी सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि 10 डिग्री सेंटीग्रेड तापक्रम बराबर होता है, तो इसको हमको केल्विन में ज्ञात करनी है। ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे केल्विन में आपको आंसर बताने हैं, तो इसका आंसर जाएगा दो सौ तिरासी केल्विन, क्योंकि दोस्तों दो सौ तिहत्तर केल्विन तो होता है, ठीक है, यानी कि दो सौ तिहत्तर, ध्यान दीजिएगा दो सौ तिहत्तर और प्लस यहाँ पे क्या है दस डिग्री है, तो इसको हम ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ तिरासी केल्विन, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन मिश्रण है। तो दोस्तों ध्यान दीजिए यहाँ पे ऑप्शन दिया है चांदी, हाइड्रोजन, जल और वायु। तो दोस्तों इसका जो आंसर होगा ध्यान दीजिएगा काफी पेचीदा है और काफी इंपॉर्टेंट सवाल है और ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा वायु, क्योंकि वायु जो है एक मिश्रण है, क्योंकि वायु में बहुत सारे गैस होते हैं, धूल कण होते हैं, आर्द्र होते हैं, सारा चीज मौजूद रहता है, इसलिए दोस्तों ये आंसर इसका सटीक होगा, ठीक है। अगला सवाल है छब्बीस नंबर, देखिए यहाँ लिखा है कि सी एल आयन, ठीक है, C L ion sorry chlorine ion में जो है संयोजकता इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। तो दोस्तों इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोलह इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि रदरफोर्ड का अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग किसकी खोज के लिए उत्तरदायी है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा परमाणु केंद्रक। इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लेंगे। अगला सवाल की ओर चले तो यहाँ पे देखिए अट्ठाईस नंबर सवाल दिया गया कि जीरो दशमलव पाँच मोल एच टू ओ का द्रव्यमान होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा नौ ग्राम द्रव्यमान होगा, तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है निम्नलिखित में से कौन कपड़ा गर्मियों के समय में अधिक आरामदेह होता है। ये तो आप सभी बच्चों को हंड्रेड परसेंट पता ही होगा, सभी को मालूम होगा कि गर्मी के दिनों में जो है सूती कपड़ा अधिकतर पहना जाता है, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा आरामदेह होता है, क्योंकि हमारे ये जो पसीने हैं उनको अवशोषित कर जो है हमें ठंडक प्रदान करती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि निम्नलिखित मिश्रणों में से विलयन का पहचान करें। तो दोस्तों यहाँ पे विलयन का पहचान करने के लिए कह रहा है, तो ये जो समुद्री जल है ना ये एक विलयन है, तो ऑप्शन नंबर इसका बी सही आंसर होगा। अगला सवाल दिया हुआ है कि कैनाल किरणें किसका किरणपुंज है। तो कैनाल किरणें जो है ध्यान दीजिएगा यह एक प्रोटॉनों का जो है किरणपुंज है। अगला सवाल है किसकी किसी तत्व के परमाणु में 18 न्यूट्रॉन और 17 प्रोटॉन है, तत्व का परमाणु द्रव्यमान होगा। तो दोस्तों ध्यान दीजिए यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान पूछा जा रहा है, तो मैंने आपको बताया था कि परमाणुओं की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या जो है यानी कि न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को आपको क्या करना है, जोड़ देना है। तो 18 और 17 जोड़ते हैं तो 35 आता है, तो ये 35 द्रव्यमान हो जाएगा परमाणु द्रव्यमान। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में से कौन सा है। तो यहाँ पे सोडियम पूछा गया है, तो सोडियम का फॉर्मूला आपको पता है Na होता है। ठीक है, Na का जो है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होती है ये आपको यहाँ पे पूछा गया है। तो ये दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा 2 8 1। ठीक है, क्योंकि इसका जो है 11 होता है तो 2 8 1 हो जाएगा। अगला सवाल है, लिखा है कि 1.8 ग्राम H2O के अणुओं की संख्या होगी। तो दोस्तों यह बार बार जो है रिपीटेड क्वेश्चन है और ये बार बार बोर्ड की परीक्षा में 100% पूछता ही पूछता है, तो इसको अच्छे से आप लोग याद रखेंगे। इसका आंसर हो जाएगा छः दशमलव जीरो दो दो गुना दस पर पावर बाईस। ठीक है, इसको अच्छे से आप लोग जो है रट लेंगे। अगला सवाल देखें, यहाँ पे 35 नंबर दिया है कि आत्महत्या का थैला कहा जाता है। तो आत्महत्या का थैला जो है लाइसोसोम को कहा जाता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। अगला सवाल है कि कोशिका का पावर हाउस है, तो कोशिका का पावर हाउस को हम लोग क्या कहते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल लिखा है कि ट्रैकिडस पाए जाते हैं, तो ट्रैकिडस पाए जाते हैं काफ़ी बीबीआई है और रिपीटेड क्वेश्चन है, इसका आंसर हो जाएगा जाइलम। ठीक है, इसको अच्छे से याद रखेंगे, ट्रैकिडस जो है वो जाइलम में ही पाए जाते हैं। अगला सवाल 38 नंबर पूछा गया है कि मलेरिया का रोगवाहक है, ये तो आप सभी को मालूम है कि मलेरिया का रोगवाहक जो होता है वो मच्छर होता है, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दिया हुआ है। अगला सवाल है कि ओजोन गैस पाई जाती है, तो ओजोन गैस जो है वो आ, समताप मंडल में पाई जाती है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ठीक है, अगला सवाल है कि पौधों द्वारा संश्लेषित पदार्थ कहलाते हैं। 40वां नंबर क्वेश्चन जो है काफ़ी रिपीटेड है और इसको अच्छे से आप लोग जो है याद रखेंगे। क्वेश्चन एक बार फिर से पढ़ देता हूं कि पौधों द्वारा संश्लेषित पदार्थ कहलाते हैं, तो पौधों द्वारा संश्लेषित पदार्थ को हम लोग कहते हैं जैव रसायन। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि एक सूक्ष्म पोषक तत्व है, तो उसको हम लोग कहते हैं जस्ता। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। इसको अच्छे से आप लोग जो है कॉपी में नोट करते जाए। और दोस्तों इसका पीडीएफ जो है मैं टेलीग्राम और Whatsap Group पर दे दूंगा, तो आप अभी तक ज्वाइन नहीं किए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप लोग जो है इसका पीडीएफ भी प्राप्त कर सकते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन यहाँ पे लिखा है कि पादप और जंतु कोशिका में प्रमुख अंतर है, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा गति संबंधी जो है इसका अंतर है, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि मेढक है, तो दोस्तों मेढक क्या है? मेढक एक उभयचर है, ठीक है, क्योंकि यह जो है पानी और स्थल दोनों में निवास कर सकता है। अगला सवाल है कि एक विश्वव्यापी बीमारी है, तो विश्वव्यापी बीमारी में आपको यहाँ पे आंसर क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा एड्स। एड्स जो है क्या है? एक विश्वव्यापी बीमारी है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल है कि एक संक्रामक रोग है, पैंतालीस नंबर क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, वीवीआई इसको अच्छे से रट लेंगे। यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हैजा। हैजा क्या है? एक संक्रामक बीमारी है यानी कि रोग है। अगला सवाल है कि ओजोन है, तो ओजोन क्या है? आपको पता होगा, ओजोन जो है वह एक गैस है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सॉरी ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा गैस, ठीक है, इसको अच्छे से याद कर लेंगे। अगला क्वेश्चन आपका सैंतालीस नंबर है कि ई डी ई डी बी क्या है? तो देखिए दोस्तों ई डी बी क्या है, ये तो बार बार एग्जाम में पूछा जाता है कि ई डी बी क्या है, एक धूमक है। ये तो आप लोगों को मैंने पहले ही बताया था कि फुमिगेट फुमिगेंट होता है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, ई डी बी जो है एक धूमक है। अगला सवाल है कि किस प्रकार के ऊतकों की क्रियाशीलता के किरण कारण जो है पौधों में वार्षिक वलय बनते हैं, तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दृढ़ ऊतक, ऑप्शन नंबर आपका डी सही आंसर होगा। अगला सवाल है उनचालीस उनचा उनचास नंबर यहाँ पे पूछा गया है कि वायुमंडल में नाइट्रोजन की प्रति प्रतिशतता होती है, तो वायुमंडल में नाइट्रोजन की प्रतिशतता होती है अठहत्तर परसेंट, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बी में दिया हुआ है। अगला सवाल है कि पादप कोशिका के चारों तरफ पाई जाने वाली झिल्ली को कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं कोशिका भित्ति, ऑप्शन नंबर आपका डी सही आंसर होगा। इस वीडियो में बताए गए पचास क्वेश्चन को जो है आप लोग अच्छे से कॉपी में रट लीजिए, लिख लीजिए। और दोस्तों मैं आपको कहना चाहूँगा कि यह जो है बोर्ड की परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों का ब्लूप्रिंट है, इसको अच्छे से आप लोग जो है तैयार कर लीजिए, इससे कई सारे क्वेश्चन आपकी बोर्ड की परीक्षा में आ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।